नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh University, जो एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है और बहुत फेमस है। यहाँ PhD admission का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है 2021-2022 के लिए। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching related studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है हिमाचल प्रदेश का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे, आप यहाँ देख सकते हो मेंशन किया गया है रिसेंट न्यूज। लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो यहाँ रिसेंट न्यूज, और ठीक राइट साइड में थोड़ा सा मेंशन किया है व्यू ऑल, तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेंगे। यहाँ देखिए आपको दो प्रकार का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फर्स्ट वन is बीस तारीख को जो नोटिफिकेशन आया है, आप यहाँ देख सकते हो बीस तारीख को एक नोटिफिकेशन आया है PhD admission के लिए। ठीक इसी से पहले 19 तारीख को भी एक नोटिफिकेशन आया था। एक्चुअली इस 19 तारीख का जो नोटिफिकेशन है इसमें थोड़ा सा डिटेल्स में मेंशन नहीं किया गया था, इसलिए इसको फिर से 20 तारीख को इसको पब्लिश किया गया है। तो हम इसको डायरेक्ट इसको ओपन करके देख लेते हैं। तो यह है इसका नोटिफिकेशन। तो यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है Himachal Pradesh University, office of the dean of studies, admission notice, online application for the direct admission. यहाँ जो एडमिशन होगा ये डायरेक्ट एडमिशन होगा, इसके लिए कुछ एंट्रेंस या इंटरव्यू की कुछ ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो direct admission for the PhD program 2021-2022 in the university teaching department institute are invited from the eligible candidate who have qualified UGC NET JRF जिन्होंने क्वालिफाई किया है, जेआरएफ यूएसआई जो सीएसआईआर जेआरएफ जिन्होंने क्वालिफाई किया है, राजीव गांधी फेलोशिप जिसको मिला, मिला है, मौलाना आज़ाद फेलोशिप जिसको मिला है और जिनको टीचर फेलोशिप मिला है, इस प्रकार का जिसको फेलोशिप मिला है, ICSSR, DBT, JRF, ICMR, इस काइंड का स्टूडेंट के लिए यहाँ डायरेक्ट एडमिशन होगा, कुछ इंटरव्यू कुछ रिटन टेस्ट नहीं होगा, ठीक है। Then online applications are also invited from the Himachal Pradesh University teacher colleges and the teaching colleges affiliated to the maintained by the HP university, ठीक है। हिमाचल प्रदेश के अंडर में, इस यूनिवर्सिटी के अंडर में जितने भी सारे स्कूल है, कॉलेजेस है, वहाँ जो भी टीचर है वो भी चाहे तो यहाँ एडमिशन ले सकता है, ठीक है। यहाँ देखिए थर्ड पॉइंट में मेंशन किया गया है, यदि इसमें कुछ सीट खाली रह गया हो देन उसके बदले में इन्होंने एंट्रेंस टेस्ट करवाएंगे और उसके बाद उन्होंने स्टूडेंट को लेंगे। मगर यदि उसमें कुछ वैकेंट नहीं रहेगा, ये फिलअप हो जाएगा तो ख़त्म। यदि उसमें कुछ वैकेंट रहेगा तो ये कॉमन एंट्रेंस टेस्ट करवाएंगे और उसके बाद एडमिशन लेंगे। मगर अभी जो एडमिशन हो रहा है ये सारे के सारे जेआरएफ के ऊपर और जितने भी सारे जो फेलोशिप हमने अभी डिस्कस किया है। नाउ अभी इसका लास्ट डेट क्या है, इसका लास्ट डेट आप यहाँ देख सकते हैं मेंशन किया गया है नाइन्थ अगस्त 2021।
ठीक है। और बाकी एलिजिबिलिटी सबको पता है, मास्टर्स में कम से कम 55% होना चाहिए और जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 5% का रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। बाकी आप डिपार्टमेंट यहाँ देख सकते हो, मेंशन किया गया है, जैसे कि आप फर्स्ट डिपार्टमेंट आप देख सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री, ठीक है, आपको PhD इन केमिस्ट्री मिलेगा। इसमें जो सीट्स है टोटल 17 सीट्स है और स्पेशलाइजेशन आपको क्या मिलेगा, इनऑर्गेनिक में 6, ऑर्गेनिक में 7, फिजिकल में 4, इस प्रकार का कैटेगरीज आप स्पेशलाइजेशन लेकर यहाँ PhD कर सकते हो। ठीक इसी प्रकार डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स में टोटल 7 सीट्स है। देन आप नीचे आप यहाँ देख सकते हो, देन फिजिक्स में टोटल 13 सीट्स है, देन बायोसाइंस में बॉटनी में 16 सीट्स है, देन बायोसाइंस जूलॉजी में 13 सीट्स है, देन बायोटेक में 7 सीट्स है, कंप्यूटर साइंस में 5 सीट्स है, देन डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश में 12, then history, Hindi, Sanskrit, commerce, economics, then performing arts, then visual arts, journalism, geography, sociology, law, then psychology, MTA, HPUBS, then Deendayal Upadhyay chair, then political science. Total मिला करके हो गया आपका टू ट्वेंटी फोर डिपार्टमेंट एंड जो सीट्स जो है ये 180 सीट्स है, ठीक है। जिसको भी यहाँ एडमिशन लेना है आप थोड़ा सा इसको देख लेना। देन एडमिशन रिलेटेड कुछ भी आपका क्वेरी है, ठीक है, यहाँ देखिए एक नंबर दिया गया है, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो 10 बजे से लेकर 5 बजे तक, ठीक है। यहाँ नंबर दिया गया है, आप इसको नंबर को कॉल कर सकते हो। बाकी यहाँ कुछ दिया गया है, copy of the information and the necessary action यहाँ मेंशन किया गया है, इसमें और कुछ नहीं है। तो अभी हम चलिए इसको देखते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। आपको याद रह गया इसका डेट है जैसे कि नाइन्थ अगस्त इसका लास्ट डेट है और सब्जेक्ट आपने ऑलरेडी देख लिया है। अभी चलिए हम इसको देखते हैं कि इसका ला अप्लाई कैसे करना है। अब थोड़ा सा आपको ऊपर जाना है, मैं इसको थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ, सॉरी। तो यहाँ देखिए आपको देखने के लिए मिलेगा एक एडमिशन का ऑप्शन। इस एडमिशन का ऑप्शन में आप पूरा नीचे आ जाओगे, आपको देखने के लिए मिलेगा ऑनलाइन एडमिशन। तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो ये है इसका एडमिशन पेज। यहाँ आप देख सकते हो राइट साइड में बहुत सारा एडमिशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, जैसे कि यहाँ under graduate programme, post graduate programme, यहाँ देखिए सर्टिफिकेट डिप्लोमा प्रोग्राम, यहाँ देखिए PhD प्रोग्राम। ठीक इसी के नीचे आप यहाँ देख सकते हैं कि मेंशन किया गया है PhD डायरेक्ट, क्योंकि हमारा ये जो एडवर्टाइजमेंट था ये आप देख सकते हो online application for the direct admission, तो इसलिए हमें यहाँ जाना पड़ेगा। PhD डायरेक्ट में क्लिक करता हूँ। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है डाउनलोड प्रोस्पेक्टस और click here for student login. ठीक है, आप चाहो तो यहाँ भी क्लिक कर सकते हो, आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप यहाँ भी देख सकते हो कैसे क्या फिलअप करना है। नहीं तो देखिए यहाँ आपको डाउनलोड, यहाँ डाउनलोड ये लॉगिन पर क्लिक करना है, देन यहाँ देखिए न्यू रजिस्टर के लिए यहाँ क्लिक करना है, या बाकी ऐसे करके आप यहाँ फिलअप कर सकते हो। तो ये था इसका डिटेल्स। बाकी इसका जो डिटेल्स है, मैं लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप इसको डिटेल्स में देख के यहाँ अप्लाई कर सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.